Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं Maybelline Fit Me matte poreless compact powder के विषय में बात करने वाली हूँ। ये S P F twenty eight P A triple plus के साथ आता है। बारह घंटे तक स्किन में ऑयल को कंट्रोल करता है। मेरा शेड मैंने लिया है वन ज़ीरो नाइन लाइट इवोरी। और जैसा कि आप इसकी ये आउटर पैकेजिंग देख रहे हैं, ये बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल प्रोडक्ट है डेली के लिए, स्पेशली ऑयली स्किन के लिए। इसकी एमआरपी तो वन नाइन नाइन रुपीज है, लेकिन ये डेढ़ सौ रुपए से कम में मिल जाता है। इस पे डिस्काउंट आते रहते हैं। एट ग्राम इसकी प्रोडक्ट क्वांटिटी आती है और Maybelline का ये बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल प्रोडक्ट है, स्पेशली टीनेजर्स के लिए और जो डेली working women है उनके लिए। और इसका जो स्किन पर टेक्सचर आता है, स्किन को बिल्कुल इवन टोन बनाता है ये, और बहुत ज्यादा ऑयल कंट्रोल फॉर्मूला के साथ में है। तो poreless स्किन के लिए ये अच्छा है, क्योंकि अगर आप Maybelline का poreless FOUNDATION लगा रहे हो तो उसके बाद आप ये माइक्रो पाउडर लगा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी ही पसीने को सोख लेता है और स्किन को ऑयल कंट्रोल करके एकदम से सिल्की स्मूथ बनाता है। एंड uh, मैं इसके विषय में इतना ही कहूंगी कि ये बारह घंटे तो नहीं, लेकिन आपको दिन में इस इससे टचअप जरूर करना पड़ेगा और नेचुरल स्किन टोन प्रोवाइड कराता है। और ऐसा नहीं है कि ये पिगमेंटेशन या डार्क स्पॉट या ब्लैमिशेस को बहुत ज्यादा कवर करता है, बट हाँ अच्छा है, नेचुरल और जो बिल्कुल फ्लॉलेस स्किन है मिले आपको मेकअप के बाद में उसके लिए। और क्योंकि इसमें सन प्रोटेक्शन है, S P F twenty eight है, P A triple plus, सो ये काफी बढ़िया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके सारे इंग्रेडिएंट और ये आउटर पैकेजिंग है। और ये है कॉम्पैक्ट दोस्तों, इसकी भी तमाम जानकारी इसके बैक साइड पर लिखी हुई है। तो ये अच्छा है मतलब डेली यूज के लिए, लेकिन अगर मैं ये कहूं कि इससे फुल कवरेज या मीडियम टू बिल्डेबल कवरेज मिलेगी, ऐसा नहीं है। इसमें आपको मिरर मिल जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका शेड और टेक्सचर। ये आपको पतला सा स्पॉन्ज मिलता है स्किन पर FOUNDATION, ये जो पाउडर है इसको अप्लाई करने के लिए। आप इसे मॉइस्चराइजर के बाद अप्लाई कर सकते हो, FOUNDATION के बाद लगा सकते हो, या Maybelline बीबी के बाद लगा सकते हो, या सिर्फ डायरेक्टली इसे लगाना है तो लगा सकते हैं, या फिर आपको FOUNDATION या मूस FOUNDATION के बाद भी लगाना है तो भी इसका लुक अच्छा आता है। और FOUNDATION पे अगर आप लगा रहे हो तो आपको इससे कवरेज अच्छी खासी मिल जाती है। और आपको दिन में दो से तीन बार अगर आप टचअप करना चाहें तो ये अच्छे से स्टे करता है। अगर मैं ये कहूँ कि आप एक बार अप्लाई कर लो और ऑल डे टिकेगा, तो मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ है। आपको चार से पांच घंटे बाद टचअप जरूर करना पड़ेगा दोस्तों। ओवरऑल ये अच्छा है। और अब मैं आपको इससे मेकअप करके दिखाने वाली हूँ, इसका डेमो देने वाली हूँ। तो working women के लिए, ऑफिस गोइंग के लिए या घर पर आप ये एवरीडे का मेकअप बहुत आराम से कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। तो चलिए मेकअप देख लेते हैं।
तो सबसे पहले मैं मेरे फेस पर मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ। बॉबी ब्राउन का ये प्राइमर मॉइस्चराइज़र है और बहुत ही अच्छा है ये नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं कॉम्बिनेशन स्किन वाले भी लगा सकते हैं और काफ़ी अच्छे से ये स्किन को प्रेप कर देता है और स्किन को बहुत ज़्यादा देर तक मॉइस्चराइज रखता है और विदाउट चिपचिपाहट, क्योंकि मेकअप को लास्टिंग बनाने के साथ फेस को बिल्कुल फ्लॉलेस और नॉन स्टिकी रखना भी बहुत ज़रूरी है। एंड उसके बाद मैंने base of glory pore minimising primer लिया है शुगर का और ये ट्रांसपेरेंट है, सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है और आप देख रहे हैं मैं टी जोन एरिया पर प्रॉपरली इसे अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि ये मेरे फेस को बहुत अच्छे से रेडी कर देता है, अच्छे से बेस को तैयार करने के लिए। और अब मैं ले रही हूँ FOUNDATION और ये मैंने फिट मी FOUNDATION लगाया है। 128 वार्म न्यूड मेरा शेड है, मैट poreless स्किन के लिए, नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए है ये और अच्छी सी कवरेज देता है। टू नाइन नाइन रुपीज़ में इसका मिनी पैक आता है और ये बहुत अच्छा FOUNDATION है डेली बेस के लिए अगर आपको चाहिए, इट्स वेरी अफोर्डेबल. उसके बाद मैंने लिया है ये eraser instant age rewinder multipurpose concealer है ये Maybelline का ही, और हल्का सा मैं अंडर आई एरिया को कवर कर रही हूँ जिससे कि डार्क सर्कल एरिया जो होता है वो थोड़ा सा कवर हो सके और इवन लुक मिल सके। और अगर आप working women हैं तो ज़रूर आपको ये कंसीलर लेना चाहिए, ये काफ़ी लास्टिंग रहता है और बहुत अच्छे से ये डार्क सर्कल्स एंड जितनी भी फाइन लाइंस होती हैं उनको ये भर देता है। और आप अच्छे से देख सकते हो ये ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से ब्लेंड हो गया है। अब मैं ये फिटमी का मैट poreless पाउडर अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। देख सकते हैं आप कितने बढ़िया तरीके से ये सेट कर देता है, क्योंकि इस FOUNDATION के बाद में मुझे ये इसलिए लगाना भी पसंद है क्योंकि ये ऑयल को कंट्रोल करता है और एस पी एफ के साथ में आता है ये, जिसकी वजह से ये डे टाइम के लिए बहुत अच्छा है। S P F twenty eight P A triple plus और बहुत अच्छे से ऑयल को कंट्रोल करता है। मेरा शेड लाइट इवोरी है वन ज़ीरो नाइन। अब मैंने Colorbar की न्यूड ट्वेल्व आई शेडो पैलेट ली है और इसका मैं शेड अप्लाई कर रही हूँ प्रैंक एंड कॉस्मिक को मिक्स करके। ये सॉफ्ट न्यूड पिंक कलर है, इतना न्यूड पिंक कलर है ये कि आईज पे बिल्कुल दिखाई नहीं देता, बहुत नेचुरल कलर आता है, बस ज़रा सी इसमें शाइन होती है, बहुत ही माइक्रो, जिससे कि डे टाइम के लिए ये बहुत अच्छा है और आईज़ का लुक बहुत ही फ्रेश बनाता है। तो आप इसको प्रॉपरली किसी भी स्किन टोन के लिए यूज़ कर सकते हैं। शेड नंबर मैं फिर बता देती हूँ, प्रैंक एंड कॉस्मिक शेड है और इसी के ब्रश की हेल्प से या सहायता से मैं इसे लगा रही हूँ। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है दोस्तों, कोई भी मेकअप प्रोडक्ट हो। और ये FOUNDATION पे थोड़ा सा गिर जाता है तो मैं इसको ना बड़े से पाउडर ब्रश की सहायता से हटा दूंगी और इससे मेरा फेस प्रॉपरली क्लीन हो जाएगा। आप देख लीजिए इस तरीके से। और उसके बाद में फेस पर आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़रा सा मैं थोड़ा सा ले रही हूँ हाईलाइटिंग के लिए इनर कॉर्नर्स को, इसी शेड को। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है शेड कॉस्मिक और इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर रहा है। और इसी के साथ में ना मैं आउटर लोअर लैश लाइन पर अप्लाई करने वाली हूँ शेड सैसी। एंड ये जो शेड है ना ये डार्क ब्राउनिश शेड है जो कि आंखों को थोड़ा सा डार्क लुक देगा और आंखों के लुक को थोड़ा सा ज़्यादा बिग एंड अट्रैक्टिव बनाने वाला है। लेकिन आई शेडो ये पाउडरी है ना, तो इसको अप्लाई करने के बाद बड़े वाले ब्रश से हटाना बहुत ज़रूरी है, वरना तो फिर ये फेस पर जो हमने FOUNDATION और पाउडर अप्लाई किया है, compact अप्लाई किया है, उस पर गिर जाता है तो अच्छा नहीं लगता। और अब मैंने इस एक्सेस प्रोडक्ट को ऐसे ब्रश की सहायता से हटा दिया। ये देखिए आप, प्रॉपरली अच्छे से स्किन को क्लीन करता है। इसके बाद में मैंने थोड़ा सा compact लिया और अंडर आई एरिया को वापस से कवर कर लिया है। तो ये इस तरीके से मैं लगाती हूँ आई शेडो और बहुत देर तक टिकता है। अब मैंने शुगर का ये ब्राउन कलर लिया है, कोल ऑफ ऑनर, एंड ये इंटेंस काजल है ब्राउन कलर का। इससे मैं आईलाइनर लगाने वाली हूँ। डे टाइम के मेकअप के लिए जब आप ऑफिस जा रहे हो या फिर आप अगर टीचर हैं, आप पढ़ाने के लिए जा रहे हैं या फिर आप कहीं पर भी वर्क करते हैं कॉर्पोरेट सेक्टर में, तो आप ब्लैक की जगह brown आईलाइनर प्रेफर करें, वो भी काजल पेंसिल से। वो देर तक टिकता है, स्मज नहीं होता एंड आंखों का लुक सॉफ्ट एंड बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है और ये बहुत ज़्यादा हार्श नहीं लगता है। तो आप देख सकते हैं, आप इसे ब्रश की सहायता से ब्लेंड भी कर सकती हैं अगर आप चाहें तो, और ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मोकी लुक के लिए। लेकिन लाइनर भी बहुत अच्छे लगते हैं, अट्रैक्टिव लगते हैं। तो सिर्फ ब्राउन लाइनर भी कभी-कभी कमाल कर देता है। और आप ये देखिए लोअर लैश लाइन पे मैं हल्का सा इसको आउटर साइड में अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद मैंने लिया है बेनिफिट का रोलर लैश मिनी मस्कारा और ये जो मिनी मस्कारा है ये लैशेज़ को बड़े ही अच्छे से फाइन तरीके से इवनली कर्ल कर देता है। बहुत सारे लोग फॉल्स लैशेज़ लगाना पसंद करते हैं तो वो लगा सकते हैं, बट नेचुरल आप रहेंगी डे टाइम में तो ज़्यादा अच्छा है। वैसे ये मेकअप लुक आप नाइट टाइम में भी कर सकते हो। और आप देख सकते हैं कि मैंने लोअर लैशेज़ को भी कर्ल कर लिया है। और आ, कई बार बहुत सारे लोगों को ब्राउन मस्कारा पसंद होते हैं, मार्केट में बहुत सारे ब्राउन मस्कारा अवेलेबल हैं, लेकिन ब्लैक मस्कारा ब्राउन आईलाइनर पे ज़्यादा अच्छा लगता है और उससे आंखों का लुक ज़्यादा डिफाइन हो जाता है। अब मैं ले रही हूँ arc arrival three in one brow shaper jerry brown shade और ये है शुगर का न्यू लॉन्च प्रोडक्ट।
इससे मैं आईब्राउज़ को फिल कर रही हूँ। मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि जब आपके पास ऑफिस जाने के लिए अगर देरी हो रही होती है या कहीं आपको जाना है तो आप जल्दी जल्दी जब मेकअप करते हैं तो अगर मेकअप के कुछ स्टेप आगे पीछे हो जाते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेकअप का लुक अच्छा आना चाहिए। जैसे कि कई बार आप मस्कारा बाद में लगाते हो या लिप कलर तो बाद में लगाते ही हैं, आईब्राउ पेंसिल बाद में लगाते हैं, आई शेडो अप्लाई कर लेते हैं या आई मेकअप कर लेते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये आप देख रहे हैं मैं इसके स्मजर की सहायता से इसे ब्लेंड कर रही हूँ ताकि बिल्कुल नेचुरल सा लुक आए और ये काफ़ी काफ़ी अच्छी लग रही हैं। फिर मैंने fitme का ये ब्लश लिया है और ये ब्लश बहुत ही सॉफ्ट पीची कोरल शेड में है एक्चुअली और फोर हंड्रेड रुपीज़ का आता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये रोज़ाना के लिए, मेड इन यूएसए प्रोडक्ट है। और इसके अलावा मैंने बड़े वाले ब्रश की सहायता से भी इसको अप्लाई किया है। Zero two zero two medium coral shade था मेरा ये। और अब मैं हुला ब्रॉन्ज़र अप्लाई कर रही हूँ फॉर फीचर्स। बहुत ही सॉफ्ट तरीके से अगर आप डे टाइम में न्यूड मैट कलर का ब्रॉन्ज़र अप्लाई करेंगी तो ही फेस के फीचर्स ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उसके बाद ब्राउ बोन एरिया को मैं हाईलाइट कर रही हूँ और ये शेड मैंने सेम शेड लिया है आई Colorbar की ही आई शेडो पैलेट से और ये शेड है दोस्तों क्रश, क्योंकि ये गोल्डिश था। और अब मैंने लिप कलर न्यूड कलर का अप्लाई किया है क्योंकि ये बहुत बहुत ज़्यादा प्रिटी लिप कलर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और तो ये जो लिपस्टिक है ये है Maybelline colour jolt matte intense lip paint zero zero four show off nude. और दोस्तों देखिए आप बिल्कुल न्यूड लिप कलर कितना अच्छा लगता है। ऑफिस में इस तरीके के लिप कलर्स बहुत बहुत अच्छे लगते हैं। और ये कुर्ता मैंने पहना है फ्रॉम डब्लू, आप इसे परचेज़ कर सकते हैं मिंत्रा से या फिर डब्लू के वेबसाइट पर जा कर के। और उसके बाद मैं आपको दूसरा लिप ऑप्शन देती हूँ। ये Maybelline लिप ग्रेडेशन है, ज़ीरो टू पिंक टू शेड है और पिंक टू बहुत अच्छा लगता है। इसी न्यूड लिप कलर पे बहुत हल्का सा अगर आप पिंक अप्लाई करना चाहते हो, पिंक का टच देना चाहते हो तो लिप्स बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, आप देख सकते हैं। मैंने इसको बस ज़रा सा ब्लेंड कर लिया है और लिप्स फिर भी अट्रैक्टिव लग रहे हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो इसका प्रॉपर प्रॉपर एक पूरा का पूरा लेयर अप्लाई कर सकते हैं, जो कि मैं अभी आपको अप्लाई करके दिखाने वाली हूँ। और ये डार्क पिंक कलर है, बहुत ही अच्छा, कुर्ती से बिल्कुल मैच कर रहा है और इससे लिप्स बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। इस तरीके के लिप कलर ज़्यादा ब्राइट हो जाते हैं ऑफिस में, लेकिन इसको थोड़ा लाइट बनाएंगे हम अभी। और मैं आपको ये टोटली ट्रांसफ़र प्रूफ करके दिखा रही हूँ फेस फेस टिश्यू की सहायता से। और ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको रिमूव कर दिया एक्सेस को। और उसके बाद में मैं आपको यहाँ पर, क्योंकि किनारे किनारे का FOUNDATION हल्का सा लाइट हो जाता है फेस टिश्यू की सहायता से, तो मैं कॉम्पैक्ट वापस से थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ। आप ये देखिए, Maybelline fitme का ही compact मैं अप्लाई कर रही हूँ। ये कॉम्पैक्ट काफ़ी अच्छा है, मतलब बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लुक नहीं देता तो बहुत ख़राब भी नहीं देता है। ये ओके ओके कॉम्पैक्ट है, रोज़ाना के लिए इसे इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंकि अच्छा एस पी एफ है इसके अंदर और ये ऑयल फ्री बनाता है स्किन को। और अब मैं ले रही हूँ ब्लश ब्रश और इसकी सहायता से मैंने एक्सेस को हटा दिया है। अब आप देखिए लिप कलर जो है वो बढ़िया तरीके से सेट हो गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसका दूसरा कोट मैंने अप्लाई किया है बहुत लाइट सा, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि ये बिल्कुल ट्रांसफ़र प्रूफ हो जाता है जब आप फेस टिश्यू की सहायता से इसे रिमूव कर लेते हो एक्सेस प्रोडक्ट को। ये देखिए बिल्कुल ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है lip colour. So it's very nice दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये makeup वीडियो पसंद आया होगा। यदि अच्छा लगा है तो मुझे ज़रूर फॉलो करें Facebook और Instagram पर, और मेरे अनदर makeup वीडियो ज़रूर देखिएगा और बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरे makeup look वीडियोज़ कैसे लगते हैं। और मेरे चैनल पर और भी बहुत सारे makeup look हैं, जा कर के देख सकते हैं।